हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? और आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि बाजरे की रोटी हम कैसे बनाएँ। तो सबसे पहले मैंने उसके लिए रख दिया है गर्म पानी होने के लिए। आटा जो है इसका गर्म पानी से ही गूंदा जाता है, तभी रोटी अच्छी बन पाती है। उसके बाद मैंने ले लिया है आटा, और आटा गूंदने से पहले हमें क्या करना है, तवा गर्म होने के लिए रख देंगे ताकि साथ साथ तवा गर्म होता रहे, क्योंकि बाजरे का आटा जो है गूंदने के बाद ज़्यादा देर रख रखना नहीं होता। ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट के अंदर रोटी बना लेनी चाहिए, नहीं तो आटा ना बहुत लूज़ हो जाता है, फिर उसकी रोटी नहीं बन पाती और वो चिपकेंगी बहुत ज़्यादा, बार बार टूटेंगी। तो हमें साथ साथ गूंदना है, साथ साथ रोटी बनानी है, ये ख़ास बात हमें ध्यान रखनी है। जिन लोगों से आटे की, बाजरे के आटे की रोटी नहीं बन पाती, उसका एक रीज़न ये भी होता है। और दूसरी ख़ास बात क्या आपको याद रखनी है कि रोटी चाहे आपको दस बनानी हो, लेकिन एक बार में सिर्फ और सिर्फ दो रोटी से ज़्यादा का आटा नहीं गूंदना है हमें, नहीं तो रोटी नहीं बन पाएगी। आटा लूज़ हो जाता है और वो चिपकता है और टूटती है रोटी बार बार, तो वो रोटी अच्छी नहीं बन पाती। तो आपको सिर्फ दो रोटी का आटा गूंदना है, और आटा जैसे मर्जी गूंद लीजिए, जैसे गेहूं का गूंदते हैं वैसे ही गूंद सकते हैं। और इस तरह से गोल गोल जैसे आटे को बना लीजिए, लोई बोलते हैं इसे, लोई बना लीजिए। और फिर देख लीजिए कि अगर तवा हो गया है गरम तो साथ साथ आप रोटी बनानी शुरू कर दें। पहले उसको फिंगर से और थंब से धीरे धीरे लोई को बड़ी करें, और जब मिडल तक हो जाए, मतलब जितनी बड़ी रोटी बनानी है उससे आधी तक हो जाए, तो उसको हाथों से बड़ा करने की कोशिश करें, जैसे कि मैं वीडियो में कर रही हूँ, आपको दिख रहा होगा। और इस टाइप से ये रोटी बन जाएगी और उसको बस तवे पर डाल दीजिए, वो पकती रहेगी। अब दो बातें आपको ध्यान रखनी है। वैसे तो आप इसे नॉन स्टिक तवे पर भी बना सकते हो, उससे फ़ायदा क्या होगा, जो स्टार्टिंग में बना रहे हैं तो उनको ये इजी रहेगा कि रोटी चिपकेगी नहीं, क्योंकि ये रोटी चिपकती ज़्यादा है नॉर्मल गेहूं की रोटी से। दूसरा आपको क्या ख़ास बात ध्यान रखनी है, जो लोग चाहते हैं कि गैस पर चूल्हे जैसी बाजरे की रोटी बन जाए, तो वो मैं अब ट्रिक बता रही हूँ। सबसे पहले तो आपको अगर चूल्हे जैसी रोटी बनानी है तो तवा जो है लोहे का लेना है और भारी तवा लेना है जो अच्छे से गर्म हो जाए, क्योंकि बाजरे की रोटी ना मोटी बनती है, गेहूं की रोटी पतली होती है तो वो अच्छे से सिक जाती है, लेकिन बाजरे की रोटी होती है मोटी तो वो नॉन स्टिक तवा होता है बड़ा पतला सा, नॉन स्टिक या जो नॉर्मल वाले तवे होते हैं, तो भारी तवे पर अच्छी बनती है। और एक बार तेज तवा गरम करने के बाद थोड़ा सा फ्लेम स्लो कर दीजिए, क्योंकि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि धीमी गैस पर खाना बहुत अच्छे से पकता है। और अगर एक बार तेज़ तवा गरम करने के बाद आप गैस स्लो कर देंगे तो वो बिल्कुल धीरे धीरे पक के बिल्कुल चूल्हे की तरह वो हो जाएगी। और ये देखिए, ये रोटी हमारी पक चुकी है। जब मैंने इसको उतार के दूसरी गैस पे पकाया है तो भी मैंने इसे स्लो गैस पर ही पकाया है और उसमें लग जाती है मतलब डेढ़ दो मिनट लग जाती है दोनों तरफ़ से सेकने में। तो मतलब थोड़ा पेशेंस रखनी पड़ती है, बट रोटी का जो टेस्ट है ना वो कोई नहीं बता सकता कि ये गैस पर बनी है कि चूल्हे पर बनी है। और ऐसे ही मैं एक रोटी और बनाकर दिखा देती हूँ आपको। अब जो आटा बच गया था मतलब उसकी मैंने फटाफट रोटी बना दी तो आ, क्योंकि जल्दी जल्दी स्कूल जाना था, सुबह ही बना रही थी मैं, सुबह तो ज़्यादा टाइम लग जाता है बनाने में। तो अब जो मेरा आटा बचा हुआ है, अब दोबारा से मुझे आटा गूंदना है, दोबारा से फिर से वैसे ही रोटी बड़ी करनी है, तवे पर डालनी है। तो आ, मतलब आपने देखा होगा कि मैंने एक एक दो दो रोटी का ही आटा गूंद कर रोटी बनाई है। तो आप भी ऐसे ही ट्राई कीजिए। और एक बात और ख़ास मैं बताना चाहूँगी कि रोटी अगर आपसे अच्छे से नहीं बन पा रही है, बड़ी नहीं हो रही है और चिपक रही है हाथों में, तो आप क्या करें, पानी लगा लीजिए, हाथों को ना हल्का सा गीला कर लीजिए, या फिर क्या कीजिए कि थोड़ा सा घी लगा सकते हैं, चिकनी कोई भी चीज़ लगा सकते हैं। वैसे मैं तो पानी ही लगाती हूँ, पानी से बहुत अच्छी बन जाती है रोटी। और इसको पलटना कब है ये भी मैं ख़ास बात आपको बताऊंगी। ये बीच में से वाइट वाइट रोटी हो जाती है, जब ये पक जाती है ना एक तरफ से, तो जो आटा है वो हल्का वाइट वाइट होना शुरू हो जाता है। वैसे तो बाजरे का आटा दूसरे कलर का होता है, आपको पता ही है। तो ये पहचान है कि एक साइड से रोटी पक गई है तो आप इसे पलट दीजिए। तो उसको पलटना किसी नुकीली चीज़ से है, डायरेक्ट आप चिमटे से पलटेंगे तो वो आटा उस पर चिपक जाएगा, रोटी टूटने का डर रहता है। तो पहले उसको जो चिपकी हुई है तवे पर उसको हटा लीजिए, उसके बाद उसको हाथ से या चिमटे से जिससे भी आप पलट सकते हैं। और जब उसको गैस से उतार लेंगे उसके बाद भी आप उसे धीमी गैस पर धीरे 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 करके पकाएंगे। और ये देखिए रोटी कितनी फूली हुई और स्वादिष्ट पकी हुई बन गई है। तो कमेंट करके बता देना ये रोटी आपको कैसे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching, bye bye, take care.